दोस्तों आज का जो हमारा Q&A वीडियो है इसमें सबसे पहला सवाल है कि एक मेने में चेस्ट कैसे बनाएं देखो दोस्तों चेस्ट एक बड़ा मसल्स गुरूप है और इसको बनाने में थोड़ा समय लगता है अलग-अलग मसल्स को ट्रेन करने के लिए अलग-अलग एक्सरसाइज करनी पड़ती है तो अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप जिम में वर्काउट करते हैं तो आपको कौन सा वर्काउट करना चाहिए और अगर आप घर पर workout करते हैं तब आपको chest का size बढ़ाने के लिए कौन-कौन सी exercise करनी चाहिए अगर आप home workout करते हैं तो सबसे पहले आपको normal push up लगानी है और दोस्तों अगर आप gym में workout करते हैं तब आपको barbell bench press लगाना है इन दोनों exercise से आपका middle chest बहुत जल्दी train होता है दूसरी number की जो exercise आपको करनी है वो है incline push up और gym workout में आपको करना है incline dumbbell press इन दोनों exercise से आपका upper chest बहुत जल्दी grow होता है तीसरी जो exercise आपको करनी है वो है decline push up decline push up से आपका upper और lower chest दोनों ही एक साथ train होते हैं और जिम में आपको करना है डिकलाइन बार्बल प्रेस आप डंबल प्रेस भी कर सकते हैं तो दोस्तों इन तीनों एक्सेसाइज को अगर आप अपने वर्काउट रूटीन में सामिल कर लेते हो तो आपके चेस्ट का साइज बहुत तेजी से गुरो होगा और दोस्तों यहापर मैं आपको एक बहुती जरूरी बात बता देता हूँ कि हमारी बोडी को बनाने में डाइट और रेस्ट की मैथो पूरुन भूमिका होती है अगर आप चाते हैं कि आपका चेस्ट तगड़ा और भारी वर्कम बने तो जिस दिन आप चेस्ट का वर्काउ लेख की नाइट फॉल रोकने के लिए क्या करना चाहिए बहुत अच्छा सवाल है क्यूंकि बहुत साड़े लड़के इस प्रमस्यां से परिसान है तो सबसे पहले आपको ये जानकारी होना जरूरी है कि नाइट फॉल होता क्यूँ है उसके बात में इसको रोकने के कुछ तरीके भी मैं आपको बता हूंँगा इस्परम पढ़ा रहता है उसको हमारी बॉडी बार निकाल देती है ताकि उसकी जो जगय है वो खाली हो सके और उस जगय पर नया इस्परम जो आपकी बॉडी बना रही है वो रह सके दोस्तों अगर आप हस्त मैफू नहीं करते हो और आपको एक मेने में दो से तीन बार नाइट फोल होता है तो ऐसे में आपको घबराने की बिलकुल भी जरुवत नहीं है क्यूंकि ये एक नेचुरल पुरिसेस है क्यूंकि आपकी बोडी में जो पुराना इस्परम है उसे आपकी बोडी किसी न किसी तरीके से बाहर निकालेगी लेकिन अगर आप ब्रमचरय का पालन करते हो नियम करते हो तब आपकी बोडी इस प्रम को बाहर नहीं निकालेगी बलकि अपने अंदर सोख कर उसे सक्ति में तबदील कर देगी लेकिन ऐसा उनी लोगों के साथ होता है जो हमेशा ब्रमचरय का पालन करते हैं अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको रो जाना या एक दो दिन छोड़कर नाइट फोल होता है तो आप इस समस्या से कैसे बस सकते हैं सबसे पहला तरीका ये एक नेगिटिब थिंकिंग पर लगाम लगाओ और हमेशा पोजिटिब सोचो जादा तर लड़के रात को सोने से पहले गलत विचारों को सोचते हैं या फिर पोन मूबी को देखते हैं जिसका नतीजा ये होता है कि जब आप सोते हो तो आपके दिमाग में वही चीजें चलती रहती हैं और आपको उनी चीजों के सपने भी कभी कभी आने लगते हैं और दोस्तों मैं आपको बताओं कि हमारे माइंड की सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि ये असली और नकली चीजों में फरक नहीं कर पाता है और जब आपको रात में गलत चीजों के सपने आते हैं तब आपकी बोडी को ये लगता है कि ऐसा उसके साथ में रियल में हो रहा है और ऐसी इस्तिती में आपकी बोडी कंट्रोल से भार हो जाती है और आपका nightfall होने लगता है इसलिए दोस्तों रात को सोने से पहले negative thinking ना करें और mobile को अलग से उठा कर रख दें सोने से पहले हमेशा अच्छे बिचार मन में रखें इसके अलावा इस बात का ध्यान रखें कि पेसाब को दबा कर ना सोई ऐसा करने से 100% nightfall होगा इसलिए हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि रात में पेसाब आने पर उसे दबाने की कोशिस ना करें और तुरंत पेसाब करने के लिए जाएं तो दोस्तों इन चीजों का अगर आप ध्यान रखते हो तो आपको nightfall कभी नहीं होगा अब दोस्तों बढ़ते हैं अपने तीसरे सवाल की तरफ और सवाल यह है कि बेट गेन करने के लिए मास गेनर का यूज करें या ना करें देखो दोस्तों अगर आपकी डायेट बहुत अच्छी है आप अपनी बोडी को दिन बढ़ डायेट से ही केलोरी सरपलस में रख पा रहे हो और 5-6 बड़े मील लेने में आपको कोई दिक्कत नहीं है तो आपको मास गेनर खाने की कोई जरुवत नहीं है और दोस्तों अगर आप अच्छी डायेट नहीं ले पाते हो फूड से आप अपनी दिन बढ़ की केलोरी की रुकारिमेंट को पूरा नहीं कर पाते हो थोड़ा सा ही खाने से आपका पेट भर जाता है तो आप मास गेनर का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें कोई बुराई नहीं है दोस्तों यूं तो मार्केट में बहुत सारे महेंगे से महेंगे मास गेनर उपलब दें जो कि आम आदमी के जेप पर बहुत भारी है जिसमें कुछ के रिजल्ट तो ठीक हैं लेकिन कुछ के रिजल्ट बिल्कुल बगक्वास हैं दोस्तों अगर आपको एक सस्ता और अच्छा मास गेनर चाहिए तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा एजिटीज नूट्रेशन का एटम मास गेनर जी हाँ दोस्तों यह एक क्वाल्टिक प्रोडेक्ट है और जाने माने अविनेता सोनो सूद और ओलंपिक सिल्वर म अब सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि यह मास गेनर सबसे अलग और खास क्यों है सबसे पहली बात तो यह है कि यह आपको सिर्फ ग्यारा सो रुपे के अंदर अंदर डेड़ किलो मिल जाता है यानि यह आपकी जेब पर भारी भी नहीं पड़ेगा अब दोस् हरिबिंग में आपको वो मिलेगा जो की आपको साइधी किसी और मास गेनर में देखने को मिलता है इसमें आपको 60 ग्राम कार्भुयडेट 12 ग्राम प्रोटीन फैट 3 ग्राम है जो की ना के वराबर है डाइटरी फाइवर 1 ग्राम है इसके अलावा इसमें आपको एक जबड के लिए बहुत जरूरी हैं दोस्तों इसके अलावे ये प्रोडेक्ट टू इस्टेप बेरिपिकेशन फोर ऑंथंटिकेशन थाल्ड पार्टी लेब टेस्टेड है जी एमपी द्वारा परमानित है और नाडा वाडा के अनुसार किसी भी डोपिंग सामयगिरी से मुक्त है द इसे यूज कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं दोस्तों यहां पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस मास गेनर को दिन में दो बार यूज करें यानि आदा इसकूप सुबह और आदा इसकूप सामको लें दूद और केले का सेख बनाकर यूज कर सकते हैं खाली दूद और पानी के साथ भी आप इसे यूज कर सकते हैं रिजल्ट की चिंता ना करें बहुत जल्दी आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे दोस्तों इस प्रोडेक्ट को आप Amazon फिलिपकाड और इनी की ओफिसल वेबसाइट से खरी सकते हैं और इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्करप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा आप यहां से भी बाई कर सकते हैं अब दोस्तों यहां पर तेजी से बढ़ते हैं अपने चोथे और अंतिम सवाल की तरफ और सवाल यह कि भूख कैसे बढ़ाएं काफी अच्छा सवाल है क्योंकि अच्छी बोडी और सरीर को हमेशा स्वास्ते रखने के लिए खाना पीना बहुत जरूरी है और खाने पीने के लिए भूख लगना उससे भी ज़्यादा जरूरी है तो दोस्तों भूख बढ़ाने का जो सबसे पहला तरीका है वो यह है कि आपको अपने मोबाइल में चार टाइम का अलारम सेट करना है ब्रेकफास्ट, लेंच, स्नेक्स और डिनर का आपका जो भी भोजन करने का टाइम है उस वक्त का आपको अलारम सेट करके रखना है दोस्तों इसका फायदा आपको यह होगा कि जब भी आपके खाने का समय होगा तब आपके मोबाइल में एक अलारम बजेगा जिससे कि आपके माइन को यह सिगनल जाएगा कि अब मुझे भोजन करना है और जब आप एक किस दिन तक ऐसा करोगे तो आपकी बोड़ी को उस टाइम भोजन करने की आदत पड़ जाएगी और जैसे ही वो टाइम आएगा तब आपकी बोड़ी को अपने आपी भूक लगना सुरू हो जाएगी और दोस्तों फिर आपको अलारम लगानी की कोई जरूत नहीं पड़ेगी दूसरा काम आपको ये करना है कि खाने के साथ में खटी चीजों को सामिल जरूर करें जैसे कि खटे फल खासकर नेमू को तो सामिल जरूर करना है आपने कभी न कभी इस चीज का अनुबाव जरूर किया होगा कि जब भी आप अपने खाने के साथ में खटी चीजों को खाते हो तब आप उस खाने को पहले के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा खाते हो और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि खटी चीजों में कुछ अमल पाये जाते हैं और यही अमल आपकी भूप को पहुंचकर आपकी भूख को पहले के मुकाबले ज्यादा बढ़ा देता है तो अगर आपको भूख नहीं लगती है अपनी डाइट में खटे फल और खासकर नीमू को जरूर एड़ करें तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समापत होता है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहीं